PAKISTAN CRICKET BOARD ने 2024-25 अंतर्राष्ट्रीय cricket सीजन के लिए कुल 25 खिलाड़ियों को CENTRAL CONTRACT दिया है। ये कॉन्ट्रैक्ट 1 जुलाई 2024 से लागू हुआ है। इस कॉन्ट्रैक्ट में पाकिस्तान के पूर्व कप्तान बाबर आजम और विकेटकीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान पर चौंकाने वाला फैसला किया गया। दोनों ही खिलाड़ियों को केंद्रीय अनुबंध में सबसे अलग रखा गया है। पाकिस्तान बोर्ड ने जानकारी देते हुए बताया कि यह CENTRAL CONTRACT उसी तर्ज पर पेश किया गया है जिस पर पिछले साल खिलाड़ियों और बोर्ड के बीच तीन साल की अवधि के लिए सहमति हुई थी। तीन साल की अवधि वाला CENTRAL CONTRACT वही है जिसे पाकिस्तान बोर्ड ने 2023 वनडे वर्ल्ड कप से ठीक पहले पेश किया था, लेकिन टूर्नामेंट में टीम के खराब प्रदर्शन के बाद उसकी समीक्षा करने के लिए मजबूर होना पड़ा था। PCB की तरफ से जारी किया गया CENTRAL CONTRACT को कुल चार कैटेगरी में बांटा गया है, जिसमें ए, बी, सी और डी शामिल है, जिसमें सबसे ऊंची कैटेगरी ए है, जिसमें सिर्फ बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान को रखा गया है। इसके अलावा नए जुड़े पांच खिलाड़ियों को डी कैटेगरी का हिस्सा बनाया गया। नए खिलाड़ियों में खुर्रम शहजाद, मोहम्मद अब्बास अफरीदी, मोहम्मद अली, मोहम्मद इरफान खान और उस्मान खान शामिल हैं। वहीं शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह और टेस्ट कप्तान शान मसूद जैसे स्टार खिलाड़ियों को भी कैटेगरी में रखा गया है। फहरिस्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ स्टार खिलाड़ी सी कैटेगरी में भी नजर आए हैं। ए कैटेगरी में अगर आप देखें तो बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान शामिल हैं। बी कैटेगरी में तीन खिलाड़ी नसीम शाह, शाहीन शाह अफरीदी और शान मसूद हैं। सी कैटेगरी में नौ खिलाड़ी अब्दुल्ला शफीक, अबरार अहमद, हारिस राउफ, नोमान अली, साइम अयूब, साजिद खान, सलमान अली आगा, साउद शकील और शादाब खान का नाम शामिल है। वहीं डी कैटेगरी में कुल ग्यारह खिलाड़ी शामिल हैं, जिनके नाम आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वहीं इस फहरिस्त से कुछ खिलाड़ियों को बाहर भी रखा गया है, उन्हें CENTRAL CONTRACT PCB ने नहीं दिया है, जो कि बड़े नाम है। सबसे पहला नाम इफ्तिखार अहमद का निकल कर आता है, इन्हें इस बार CENTRAL CONTRACT से बाहर रखा गया है। हसन अली को बाहर रखा गया, फखर जमान, इमाद वसीम और इमामुल हक, इन पांच खिलाड़ियों को CENTRAL CONTRACT का हिस्सा नहीं बनाया गया। और एक तरफ ये इशारा भी है कि शायद PAKISTAN CRICKET अब इनसे ऊपर उठना चाहती है। PAKISTAN CRICKET BOARD के कंटेंशन में शायद ये पांच खिलाड़ी अब नहीं दिखाई दे रहे हैं। इन पांच सुपरस्टार खिलाड़ियों को PAKISTAN CRICKET के CENTRAL CONTRACT से बाहर रखा गया है। PAKISTAN CRICKET BOARD के CENTRAL CONTRACT पर अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और स्पोर्ट्स से जुड़ी तमाम अपडेट्स और खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Sports LIVE को।